बल या force क्या है? जब हम किसी वस्तु को या तो इस तरीके से धक्का दे रहे हों या खींच रहे हों, या हम क्या कर रहे हों किसी वस्तु की स्थिति में या उसकी गति की दशा, उसकी पोजीशन, उसकी स्टेट में या गति की दिशा, डायरेक्शन में कोई बदलाव ला रहे हों या बदलाव लाने का प्रयास कर रहे हों, तो उस प्रयास को करने के लिए जो हम अब जो भौतिक कारक यूज़ करते हैं उसे हम कहते हैं बल या force. तो हम कह सकते हैं कि बल एक ऐसा बाह्य कारक या भौतिक कारक है जो किसी वस्तु की स्थिति, दशा या दिशा को या तो बदल सकता है या बदलने का प्रयास करता है, तो उसे हम कहते हैं बल है। बल जो होता है वो वस्तु के द्रव्यमान और त्वरण के गुणनफल के बराबर होता है। मतलब जैसे ये वस्तु है, इसका अपना एक द्रव्यमान है, तो आप इसमें क्या कर रहे हैं, इस, इसमें समय के साथ इसके वेग में परिवर्तन करने के लिए जो भी भौतिक कारक उपयोग में ला रहे हैं उसे हम बल कह रहे हैं। तो बल होगा द्रव्यमान गुणा त्वरण। द्रव्यमान को हम एम से व्यक्त करते हैं और त्वरण को ए से, तो ये F is equal to M A होता है, जिसे हम बाद में सिद्ध भी करते हैं। बल का जो सी जी एस मात्रक होता है वो द्रव्यमान का ग्राम होता है, सी जी एस पद्धति में हम जानते हैं, और त्वरण का सेंटीमीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। तो ग्राम सेंटीमीटर प्रति सेकंड स्क्वायर बल का सी जी एस मात्रक है, जिसे हम डाइन भी बोलते हैं। जो हमारी मात्रकों की एस आई पद्धति है उसमें हम द्रव्यमान को किलोग्राम में व्यक्त करते हैं, मतलब ग्राम की जगह किलोग्राम आ गया। देखिए सी जी एस से एस आई को देखिए, ग्राम की जगह किलोग्राम आ गया है और सेंटीमीटर प्रति सेकंड स्क्वायर की जगह मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होगा। तो ये बल का एसआई मात्रक हो जाएगा किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर, जिसको हम एम के एस मात्रक भी कह सकते हैं। तो किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और बाद में इसको एसआई पद्धति में हम बोलते हैं न्यूटन। तो ये बल का एसआई मात्रक हो जाता है न्यूटन। तो बल का सीजीएस मात्रक डाइन है और एसआई मात्रक न्यूटन है, और अगर इनमें संबंध लेना चाहें तो एक न्यूटन में ten to the power five dyne होता है। मतलब एक बल का जो एसआई मात्रक होता है वो ten to the power five CGS मात्रक के बराबर होता है। अगर हम बल का विमीय सूत्र देखें तो देखिए द्रव्यमान का एम होता है, तो ये एम हो गया। देखिए द्रव्यमान गुणा त्वरण, तो द्रव्यमान का एम हो गया और त्वरण का एल टी माइनस टू होगा, तो बल का विमीय सूत्र हो जाता है M L T minus two. और जो बल है वो कौन सी राशि है, वो एक सदिश राशि है, और घर्षण जो होता है वो गति विरोधी बल होता है। धन्यवाद।